अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स कल हमने OSI model स्टडी किया और OSI model थोड़ा सा हमने गो थ्रू किया और इसमें हमने देखा था कि इस मॉडल में सेवन लेयर में एक मॉडल है और लेयर वन इसके एंड पर होती है और लेयर सेवन इसके टॉप पर होती है। जबकि इसमें टोटल जो सेवन layers हैं, इनमें से थ्री layers जो टॉप की थ्री layers हैं, ये software layers कहलाती हैं और लास्ट की थ्री layers hardware layers कहलाती हैं। और आपने हर लेयर को ये समझना है, ये जो ये जो स्टेक ये जो एक स्टैक है ना, सेवन layers का स्टैक, ये एक सिस्टम में मौजूद होगा। फॉर एग्जांपल आपका लैपटॉप है तो ये उसमें सॉफ्टवेयर की सूरत में ये तमाम स्टैक जो है मौजूद होगा। इसी तरह से दूसरे सिस्टम पर जिससे ये वाला आपका लैपटॉप कम्युनिकेट कर रहा होगा किसी दूसरे रिमोट सिस्टम के, तो उस सिस्टम में, रिमोट सिस्टम में भी दूसरा इसी तरह का स्टैक होगा। तो आपकी एक Virtual link क्रिएट होता है यहाँ पर। Applic for example application layer एक सिस्टम की दूसरी एप्लीकेशन लेयर दूसरे सिस्टम की उस दूसरे सिस्टम की जो एप्लीकेशन लेयर है उसी से कम्युनिकेट कर रही होती है। इसी तरह Presentation लेयर ने Presentation लेयर से ही कम्युनिकेट करना है। आ, हर लेयर ने अपनी जो peer लेयर है, इसे peer लेयर भी कहते हैं, तो उसने उससे कम्युनिकेट करना है। जबकि दूसरी तरफ जो आपकी सपोज Presentation लेयर है ना, वो ना सिर्फ दूसरे सिस्टम की Presentation लेयर से कम्युनिकेट कर रही है, बल्कि ये अपनी एडजेसेंट लेयर जो उसके साथ, यानी जिनके साथ ये लेयर मिली हुई है ना, फॉर एग्जांपल Presentation लेयर आप ज़रा देखें, ये एप्लीकेशन लेयर से ही मिली हुई है और Session लेयर से भी मिली हुई है, तो ये उन दोनों से भी कम्युनिकेट करती है। तो इस तरह से दो तरह से ये आपकी लेयर्स जो हैं कम्युनिकेट करती हैं। आपकी जितनी भी ये OSI model इस लिहाज से बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आपकी जितनी भी कम्युनिकेशन हो रही है, ज़ाहिर है कि इस वक्त टेक्नोलॉजी का दौर है और उसमें इंटरनेट जो है आप यूज़ करते हैं और उसमें ज़ाहिर है प्रोटोकॉल्स इन्वॉल्व होती हैं। इंटरनेट आपका प्रोटोकॉल्स के बगैर बिल्कुल ज़ीरो है। तो ये जो प्रोटोकॉल्स हैं वो इसी तरह के लेयरिंग का स्ट्रक्चर होता है और उस पर ये वर्क कर रही होती हैं इसके अकॉर्डिंगली। बेसिकली ये प्रोटोकॉल्स क्या हैं, सॉफ्टवेयर्स ये नेटवर्किंग के सॉफ्टवेयर्स हैं। राइट जी। अब देखिए सपोज़ आपका जो पैकेट है, आप लोग सपोज़ ईमेल टाइप करते हैं ना, ईमेल आपने लिखी, वो कहाँ लिखी, वो एप्लीकेशन लेयर पर रहते हुए आपने लिखी, क्योंकि आपका ब्राउज़र जो है वो यहाँ पर रन कर रहा है। और फिर वो ईमेल आपकी जो है हर लेयर से पास होती होती वो अल्टीमेटली पहुँची फिज़िकल लेयर पर, और ज़ाहिर उसके चंक्स हो चुके थे, छोटे छोटे फ्रेम्स बन चुके थे और वो बिट्स बन चुके हैं, फिर वो फिज़िकल लेयर से निकलती निकलेगी ईमेल और फिर वो दूसरे सिस्टम की लेयर उसको रिसीव करेगी और फिर वो रिवर्स में काम होगा और फिर अल्टीमेटली वो एप्लीकेशन लेयर तक कंप्लीट जो ईमेल है वो मैसेज वो डेस्टिनेशन पर यूज़र को व्यू हो जाएगा। तो इस तरह से ये लेयर वर्क करती है। अब देखिए हमने कल एप्लीकेशन लेयर स्टडी की थी। एप्लीकेशन लेयर पर हमने देखा कि कौन कौन सी प्रोटोकॉल्स आपकी वर्क करती हैं। फॉर एग्जांपल आपकी वेबसाइट की जो, जिसे आप वेबसाइट देखते हैं, H T M H T T P इसी, इसके अलावा आपकी एफ़ टी पी है, फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, इसके अलावा आप ईमेल जो सेंड करते हैं S M T P protocol, वो भी आपकी एप्लीकेशन लेयर पे चलती है। बिल्कुल इसी तरह Presentation लेयर पे भी कुछ प्रोटोकॉल्स होती हैं और वो अब Presentation लेयर आपकी क्या काम करती है ज़रा हम नेक्स्ट देखते हैं, इसमें एक्सप्लोर करते हैं। Second presentation layer, yes, presentation layer का देखिए क्या काम होता है। आ, ये एक तो ये कि डेटा को रीफॉर्मेट करती है और साथ साथ ये डाटा को कंप्रेस भी करती है, और तीसरी बड़ी इंपॉर्टेंट फीचर है इसकी कि ये एनक्रिप्ट करती है, डाटा को एनक्रिप्ट एनक्रिप्शन परफॉर्म करती है। डाटा को रीफॉर्मेटिंग थोड़ा सा मैंने आइडिया दिया था आपको कि उसकी फॉर्म चेंज करनी पड़ती है कि फॉर एग्जांपल आप लोग जो ए लिखते हैं, ए के बैक पर कोई कोड कोडिंग होती है, ठीक है। अब वो कोडिंग आपकी आस्की हो सकती है, वो E B C D I C हो सकती है, या वो B C D base coding हो सकती है। तो काफ़ी सारी उनमें से आपके पास चॉइसेस होती हैं, कोई सी भी आप जब प्रोटोकॉल डिज़ाइन करते हैं तो उसको यूज़ कर सकते हैं किसी भी स्कीम को अपने डाटा को रिप्रेजेंट करने के लिए। अब देखिए यहाँ पर Presentation लेयर में चूँकि उसने, अब देखिए जो आपने जिस आप जिस फॉर्मेट में अपने डाटा को आप ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं, ठीक है, वो आपका उसी फॉर्म में ट्रैवल किया उसने, कम्युनिकेट हुआ, वो जो आपके बीच में चैनल आ रहा है उस पर वो उसी फॉर्म में ट्रैवल किया उसने, यानी कि आप फिर ट्रांसफॉर्म हुआ, ठीक है, जब कम्युनिकेट हुआ, जैसे वो ट्रांसमिट हुआ। अब देखिए आप आपका जो ये डाटा फॉर्मेट हुआ, ठीक है, एक फॉर्मेट से दूसरे फॉर्मेट में जब वो कन्वर्ट हुआ तो बेसिकली वो उसी फॉर्मेट में ट्रांसमिट होगा आपके चैनल से, और जब वो ट्रांसमिट होके दूसरे एंड पर पहुंचेगा तो वहाँ पर रीकन्वर्जन होगी बैक, यानी पहले वाले सिस्टम पर वो एनकोड हुआ था डाटा, ठीक है। फॉर एग्जांपल आपका ए है, ए के बैक पे जो भी आस्की की कोई न्यूमेरिक कोड होगा वो इनकोड हुआ, और फिर वो जो भी एक न्यूमेरिक कोड होगा वो ट्रांसमिट हुआ आपका चैनल पर, और फिर दूसरे एंड पर वो डिकोड हुआ आप, और वहाँ पे वो सिक्सटी सिक्स था तो अगर, तो वो डिकोड होके वापस ए बन गया। तो इस तरह से आपकी एनकोडिंग डिकोडिंग हो रही होती है, और इसी को हम कह रहे हैं कि आपका डाटा फॉर्मेट हो रहा है या उसकी जो जो भी है रिफॉर्मेटिंग हो रही है। The presentation layer at receiving computer changes data according to the receiver format. ज़ाहिर है आपके रिसीविंग कंप्यूटर पर उसी फॉर्मेट में उसको वापस लाना पड़ेगा जिस फॉर्मेट में वो ऑलरेडी था सेंडर के सिस्टम पर, तो इसको कहा जा रहा है डाटा रिफॉर्मेटिंग। तो Presentation लेयर का काम है कि वो डाटा को इस तरह से एनकोड और डिकोड करती है और रिफॉर्मेट करती है। सेकंड फीचर हमारे पास है जनाब इसकी इंक्रिप्शन। इंक्रिप्शन याद रखें सिक्योरिटी में होता है और बड़ी इंपॉर्टेंट एक ये फीचर है। आ, और इंक्रिप्शन से मुराद फॉर एग्जांपल आप डाटा की फॉर्म को चेंज कर देते। फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ जनाब अली है, मैं चाहता हूँ कोई हैकर रास्ते में जब ट्रांसमिट होता है ना आपका, तो वो अली को रीड ना कर सके, अली का नाम। मैं क्या करूँगा, चेंज कर दूंगा थोड़ा सा एक कोड इसका। फॉर एग्जांपल अली का ए को मैं बी कर दूंगा, ठीक है, एल को एम कर दूंगा और आई को जे, यानी एक लेटर मैंने आगे बढ़ा दिया। और ये सिर्फ रिसीवर को पता है कि मैंने किसके साथ क्या सलूक किया है इस अपने डाटा के साथ। तो ये यानी दूसरे एंड पर उसको वो डिक्रिप्ट करेगा उसी फॉर्म, उसी तरह से जिस तरह मैंने यहाँ इंक्रिप्ट किया था उसको रिवर्स करेगा। तो ये मैंने क्यों कर रहा हूँ, सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से कर रहा हूँ। जबकि याद रखें जो आपने इससे पहले की थी ना आस्की में या जो, जो भी जिस कोडिंग में भी आपने कन्वर्जन की, तो वो सिक्योरिटी के लिए नहीं थी, हालांकि है वो भी फॉर्म चेंज हो रही है आपकी, और फॉर्म यहाँ भी चेंज हो रही है, आप अली से उसको कुछ और बना रहे हैं, लेकिन एनक्रिप्शन आप करते हैं सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए, जबकि जो एनकोडिंग है आपकी आस्की बेस्ड वो आप करते हैं ताकि वो उसको आप चैनल से ट्रांसमिट कर सकें, अपनी इंफॉर्मेशन को इस काबिल बना सकें कि वो चैनल से गुजर सके। चैनल गुजारे चैनल से गुजरना है तो वन और ज़ीरो नहीं गुजरना है, ठीक है, तो कोई ना कोई उस आपको चाहिए। तो एनक्रिप्शन बेसिकली हम क्यों कर रहे हैं, सिक्योरिटी पर्पज़ की वजह से, और फॉर्म आप उसकी चेंज करते हैं ताकि कोई हैकर जो है उसको रीड ना कर सके। नेक्स्ट हमारे पास बड़ी इंपॉर्टेंट फीचर है जी कॉम्प्रेशन। कॉम्प्रेशन क्या करती है, डाटा को कॉम्प्रेस कर देती है। आपने शायद अक्सर यूज़ किया होगा अपने सिस्टम पर विनजिप का सॉफ्टवेयर या विनरार का सॉफ्टवेयर, तो वो किसी हद तक जो है समटाइम्स काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्रेस कर देता है डाटा, और समटाइम्स उसमें गुंजाइश नहीं होती, ऑलरेडी वो जो है ना वो कॉम्प्रेस्ड होता है, तो वो तो इस तरह से तो ये डिपेंड करता है कि कितना कॉम्प्रेशन अप्लाई। फॉर एग्जांपल अली का नाम आपके फाइल में दस दफ़ा रिपीट हो रहा है तो वो ज़्यादा कंप्रेस करेगा डाटा को, अली के नाम को एक छोटे से साइन से रिप्रेजेंट करके, तो उस तरह से वो ज़्यादा कंप्रेस हो जाएगा। अली का नाम अगर सौ दफ़ा आ रहा है फाइल में तो वो ज़्यादा बहुत ज़्यादा कंप्रेस कर देगा, ठीक है। तो इस तरह से डिपेंड करता है कि कंप्रेशन की कितनी गुंजाइश है आपके डेटाबेस में। अच्छा, तो कंप्रेशन जो है ये कहाँ पर हो रही है आपकी, ये इसी Presentation लेयर पर हो रही है, और ये करना इसलिए भी ज़रूरी होता है कंप्रेशन, ताकि आपका डाटा कंप्रेस होकर ज़रा थोड़ा सा थोड़ा सा उसका साइज़ कम हो जाए और वो ज़रा कम डिले के साथ ट्रांसमिट हो जाए आपकी रिसीविंग एंड पर। तो Presentation लेयर के तीन चीज़ें हमने देखी, formatting, encryption and compression. Next हमारे पास है जनाब Session लेयर क्या होती है। Session लेयर देखें, आप जब आपका जब भी जो लैपटॉप है ना, आप लैपटॉप पे कोई वेबसाइट एक्सेस करते हैं, आपका लैपटॉप एक क्लाइंट है, जबकि वेब वेबसाइट जहाँ से आप उठा रहे हैं, रीड कर रहे हैं, वो वेब सर्वर है। तो इन दोनों क्लाइंट और सर्वर का दोनों का कनेक्शन इस्टेब्लिश होता है पहले और फिर ही आपकी जो इन्फॉर्मेशन है वो एक्सचेंज होती है। तो वो जो एक, एक कनेक्शन बनता है ना तो वो आप समझ लें तो Session लेयर का काम है कि वो Session को इस्टेब्लिश करती है मैनेज करती है और एंड पर टर्मिनेट करती है। Session is an exchange of messages between computer तो Session बेसिकली क्या है? एक्सचेंज ऑफ मैसेजेस है दो कंप्यूटर्स के दरमियान। और ये सिंक्रोनाइज भी करता है इनफैक्ट समटाइम ऐसा होता है ना कि आपने देखें चेक पॉइंट्स शायद नाम सुना हो कि जब भी दो एंड पॉइंट्स के दरमियान, दो कंप्यूटर्स के दरमियान डाटा ट्रेवल ट्रांसमिट अगर कर रहा होता है तो अगर आप चेक पॉइंटिंग अगर वो फॉलो कर रहे हैं ना दोनों सिस्टम्स तो ऐसा होता है कि जहाँ से आपका सपोज़ आपका पावर ब्रेक डाउन हुआ पावर फेलियर हुआ और फोर्टी परसेंट ट्रांसफ़र हुआ था डाटा और वो जब नेक्स्ट टाइम Session आपका बहाल हुआ तो वो फोर्टी परसेंट से ही आगे फोर्टी वन से स्टार्ट लेगा और वो तभी लेगा जब आपने चेक पॉइंटिंग की होगी, आपने चेक पॉइंट्स बनाए होंगे। ठीक है? सपोज़ आपने चेक पॉइंट्स आप बना रहे हैं हर ट्वेंटी फाइव परसेंट के बाद, ठीक है? तो अगर सपोज़ आपका थर्टी परसेंट डाटा अगर ट्रांसमिट हो चुका था तो वो फाइव परसेंट को ज़ाया कर देता है, वो ट्वेंटी फाइव परसेंट से स्टार्ट लेगा। It means आपने चेक पॉइंट बनाया ट्वेंटी फाइव परसेंट पर, फिर फिफ्टी परसेंट पर, फिर सेवेंटी फाइव परसेंट पर। तो इस तरह से आपने जहाँ जहाँ चेक पॉइंट्स बनाए होंगे वहाँ वहाँ पर उसका डाटा आप इसमें सेव हो चुका और आपने जो है वहीं से फिर आप दोबारा से इसको रिज्यूम कर सकते हैं। तो यहाँ भी ये वही बात कर रहा है, अगर आप इसको रीड करें for example if a failure occurs only the data from the last check point is retransmit अगर फेलियर अकर होता है तो लास्ट जो आपने चेक पॉइंट बनाया था वहीं से डाटा रीट्रांसमिट होता है। अगर आप हंड्रेड एम बी की फाइल वो सेंड कर रहे हैं तो Session लेयर ने अगर हर फाइव एम बी के बाद अगर वो चेक पॉइंट बना रही है तो अगर डिसकनेक्शन हो जाता है सिक्सटी थ्री पर, ठीक है, तो वो तो वो क्या करेगा आपका थोड़ा सा वो सिक्सटी यानी एक बैक होकर थोड़ा सा सिक्सटी है ज़ाहिर है उसका लास्ट फाइव के बाद अगर कर रहा है तो सिक्सटी एम बी पे आकर दोबारा से वो उसको सेंड करेगा। It means that only the last forty M B of data need to yes इस तरह से आपका जो है सिर्फ आखिरी जो फोर्टी एम बी है सिर्फ वही ट्रांसमिट करना पड़ेगा हंड्रेड एम बी की अगर फाइल ट्रांसफ़र कर रहे हैं, राइट। तो ये जो चेक पॉइंटिंग है ये कौन सी लेयर कर रही है? ये आपकी Session लेयर कर रही है और बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है इसका दो एंड पॉइंट्स के दरमियान आपकी जो है सेशंस को मेंटेन करने की ज़िम्मेदारी है इसकी। अच्छा जनाब, इसके अलावा और भी Session लेयर बड़े इंपॉर्टेंट काम कुछ कर रही होती है। Let's see next page हमारे पास किस चीज़ से रिलेटेड है।
फ़िलहाल आपकी बुक में और फर्दर फ़ंक्शन इसके नहीं बताया, हालाँकि फ़ंक्शन फर्दर भी हैं इसके फ़ंक्शंस। नेक्स्ट जनाब आपका है Transport layer. Transport layer का क्या काम है? एंड टू एंड कम्युनिकेशन करवाना, और बहुत इंपॉर्टेंट रोल है इसका। आ, ये आपको पता है इसका नंबर कौन सा है? इसका नंबर है जनाब फोर्थ, चौथा नंबर। Transport लेयर के नीचे Hardware layers हैं तीन और इससे ऊपर जो है software layers हैं तीन। तो Transport लेयर बिल्कुल मिड में आ रही है, लाई कर रही है, और इसका काम क्या है? एंड टू एंड डाटा को सही सालिम पहुंचाने की ज़िम्मेदारी जो है ना वो इसकी है, ठीक है। यानी ये गारंटी देती है ये लेयर कि भाई आपका डाटा पहुंच जाएगा, बस आप बेफिक्र हो जाएं। तो एंड टू एंड कम्युनिकेशन जो है वो करवाना है, वो इसने करवाना है। जो भी अगर बीच में कोई एरर आता है, कोई मसला आता है, वो इसने रिकवर करना होता है। तो transport layer responsible for end to end communication between two devices. It takes data from the session layer. इसका काम होता है कि Session लेयर से डाटा रिसीव करे, ऊपर वाली लेयर इससे Session लेयर है, और फिर उसको डिवाइड करे बहुत सारे चंक्स में, बहुत सारे टुकड़ों में, पीसीज में, और फिर उन पीसीज को आप क्या कहते हैं? सेगमेंट्स कहते हैं। Transport लेयर पर जो पीस बन रहा है ना, जो छोटे छोटे पीसेस बन रहे हैं आपके डेटा के, तो वो उसे हम क्या कहते हैं? Segment. The transport layer on the receiving device receives the segments. आपकी Transport लेयर जो रिसीविंग डिवाइस है, ठीक है, वहाँ पर वो क्या रिसीव करेगा? सेगमेंट रिसीव करेगा, और बहुत सारे सेगमेंट्स को वो ज्वाइन करके रीअसेंबल करके आपकी जो फाइल है उसको बनाएगी, ओरिजिनल फाइल को। और फिर ज़ाहिर है वहाँ पे उसने एरर्स भी चेक करने हैं कि उन किसी सेगमेंट में अगर कोई एरर आ गया, फिर वो दोबारा से उसको बताएगी सेंडिंग डिवाइस को, भाई ये वाला सेगमेंट ठीक से नहीं आया, इसको दोबारा सेंड करो। तो इस तरह से एक सिलसिला जो है ना दो एंड पॉइंट्स के दरमियान, ये क्योंकि ज़ाहिर है Transport लेयर ने Transport लेयर से कम्युनिकेट करनी, तो दूसरे डेस्टिनेशन सिस्टम की जो Transport लेयर है वो बताएगी सोर्स सिस्टम की ट्रांसपोर्ट Transport लेयर को कि भाई फ़लाँ सेगमेंट जो है वो करप्ट हो चुका था या वो ठीक से नहीं पहुंचा, इसको दोबारा सेंड किया जाए। तो इस तरह से ये लेयर काम करती है। The data is transmitted again if there are errors in the transmission. Yes, so data आपका दोबारा से ट्रांसमिट होगा अगर कुछ एरर्स रह जाते हैं। राइट right, आपकी अभी तक होगी है जनाब। Network लेयर क्या होती है वो, राइट, हाँ जी, Network लेयर क्या होती है? देखिए Network लेयर ये रिस्पॉन्सिबल होती है डाटा ट्रांसफ़र करवाने के लिए। दो डिफरेंट नेटवर्क्स अगर आपके हैं तो उनके दरमियान डाटा को ट्रांसफ़र इसने कराना है। फॉर एग्जांपल डिफरेंट नेटवर्क से मुराद हेट्रोजीनियस नेटवर्क, एक नेटवर्क में डिफरेंट तरह का आपका सबनेट है या एक तरह की प्रोटोकॉल है, ठीक है, और एक नेटवर्क में डिफरेंट तरह की प्रोटोकॉल है, तो वो फिर Router इन्वॉल्व हो गया, ठीक है। डिफरेंट नेटवर्क्स को ज्वाइन कराने के लिए ज़ाहिर है Router पे बात चली गई, और फिर तो ये यानी ये जो लेयर है ना आपकी Network लेयर, इस पर Router काम कर रहा होता है। और ये Network लेयर क्या करती है, it receives the segments from Transport layer. इसने ऊपर वाली लेयर से जो कि Transport लेयर है उससे सेगमेंट्स रिसीव करने हैं, ठीक है, और उनको और स्मॉल उसको यूनिट्स में डिवाइड करके उनके पैकेट्स बना देने, ठीक है। यानी इस लेयर पर जो बनेगा ना आपके पास जो एक पीस, उसको आप कहेंगे पैकेट, जबकि Transport लेयर पे जो एक पीस बन रहा था उसको हम कहते थे सेगमेंट। तो the network layer on receiving device reassembles the packet. तो जबकि दूसरे एंड पर वही Network लेयर, उसी तरह की एक Network लेयर होगी जो आपके पैकेट्स को रीअसेंबल कर रही करेगी। यानी Network लेयर ने Network लेयर से ही बात करनी है, उसने किसी और लेयर से बात नहीं करनी, कम्युनिकेट नहीं करना। अच्छा, यहाँ एक और बात बड़ी इंपॉर्टेंट है कि Network लेयर डाटा भी आपका जो एड्रेस है ना पैकेट के ऊपर, वो भी उसको दे रही थी कि भाई ये जो पैकेट है, ज़ाहिर है हर पैकेट इंडिपेंडेंटली मूव करता है, आपको पता है रास्ते में इंडिपेंडेंटली जा रहा होता है, और ज़ाहिर है इंडिपेंडेंटली जब जाता है तो उसके साथ सोर्स एड्रेस भी लगाना है, उसके साथ डेस्टिनेशन एड्रेस भी लगाना है, फिर ही वो पैकेट पहुंचेगा डेस्टिनेशन। तो ये काम भी कौन सी लेयर करती है, आपकी Network लेयर करती है। This process finds the best physical path for the data. तो Network लेयर का काम है कि इसने बेस्ट पॉसिबल जो पाथ है ना, तो ज़ाहिर है Router का काम भी तो यही है कि उसने बेस्ट पॉसिबल पाथ जो है वो उससे पैकेट को ट्रैवर्स करवाना है। अच्छा जी, आज के लिए I think काफ़ी है। हमने आज देखा, थोड़ी सी Network लेयर पे बात हुई, इससे पहले हमने Transport लेयर देखा, ठीक है। Transport लेयर से पहले हमने थोड़ी Session लेयर पे बात की और presentation लेयर पे बात की। हमने आज चार layers डिस्कस की। टोटल हमारी पास हम यानी हम पढ़ चुके एप्लीकेशन लेयर मिलाकर फाइव layers पढ़ चुके। कल हम ज़रा मज़ीद दो layers देखेंगे और फर्दर एक और क्वेश्चन भी करेंगे। आ, कोई क्वेश्चन आप लोग कर सकते हैं। Thank you, see you tomorrow इंशाल्लाह।